मोदी जी ने जो शुरू किया ये कॉन्सेप्ट Mann ki baat, ये इतना ज़रूरी है और इतना अहम है कि देश का जो लीडर है वो अपने लोगों से जुड़ा रहे, उनसे बातचीत करे। इतनी चीज़ें होती हैं प्राइम मिनिस्टर को कन्वे करने के लिए लोगों को, और वो ज़रिया उन्होंने बनाया। वो he created that show, you know, Mann Ki Baat, और रेडियो के ज़रिए लोगों से जुड़ना, उनसे इतनी चीज़ें कम्युनिकेट करना जो बहुत ज़रूरी हैं। आ, उसके बहुत उदाहरण हैं, जैसे कि आप एलपीजी गैस की बात लीजिए, वो उसमें एक दफ़ा बोलते हैं तो लोगों को फ़ौरन समझ में आ जाता है, अब इतने करोड़ों लोग सुन रहे हैं और वो उनकी इज्जत भी करते हैं, तो वो काम देश के लिए फिर वो लोग एक साथ जुड़ जाते हैं उसमें, उनके कहने पर और उनके भरोसे पे। तो ये जो कॉन्सेप्ट है ये बहुत बड़ा कॉन्सेप्ट है Mann ki baat, एंड uh, उनका जो रिश्ता हुआ है लोगों के साथ वो और गहरा हुआ है उसकी वजह से, Mann ki baat की वजह से, क्योंकि लोगों को हर महीने उनको सुनने का मौका मिला है, उनके विचारों पे ध्यान देने का मौका मिला है, वो कौन सा काम क्यों कर रहे हैं, वो क्या चाहते हैं, वो देश को किस तरफ ले जा रहे हैं, ये सब वो बता पाए हैं लोगों को। वो तभी मुमकिन हुआ है जब उन्होंने ये प्रोग्राम किया है। तो ये बहुत ही अहम प्रोग्राम है मेरे हिसाब से।
जो नाइन ईयर्स से कंटिन्यूस मोदी कर रहे हैं और इतना बिजी शेड्यूल होने के बाद भी, उसको आप कैसे देखते हैं?
ये बहुत ज़रूरी काम है किसी भी लीडर के लिए। तो आई थिंक मोदी जी ने जो एक तो शुरुआत खुद की और उसको बहुत ही दिल से किया उन्होंने, तो it's a great thing.
Radio platform की रीच आपको कैसा लगता है कि रिमोट एरिया से भी जो लेके आ रहे हैं, अलग-अलग स्टोरीज PM लेके आते हैं, लोग कितना इंस्पायर होते हैं उससे?
बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। देखिए, देश जो है वो इतना विशाल देश है हमारा, और अलग-अलग भाषाएं हैं, अलग-अलग प्रांत से लोग जुड़ते हैं उनके साथ, तो ये बहुत बड़ी चीज़ है, बहुत ही बड़ी चीज़ है। और रेडियो एक माध्यम ऐसा है जिसके ज़रिए आप वाकई कोने-कोने तक पहुंच सकते हैं। जो आपका जवान सेना, सेना में है और वो सरहद पे है, वो भी आपकी बात सुन सकता है रेडियो पे। इतनी पहुंच है रेडियो की, इसलिए वो माध्यम भी बहुत ही सही चुना उन्होंने, Mann ki baat रेडियो पर।